हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आप में से बहुत सारे लोग nifty और बैंक nifty में intraday trading जरूर करते होंगे और उसमें से मोस्टली लोग फाइव मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट का इस्तेमाल करते होंगे, लेकिन यहाँ से प्रॉफिट बना पाना बहुत मुश्किल है। बहुत कम लोग यहाँ से प्रॉफिट बना पाते हैं। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि यहाँ से प्रॉफिट बनाया ही नहीं जा सकता, यहाँ से भी प्रॉफिट बनाया जा सकता है। मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप nifty और बैंक nifty में फाइव मिनट वाले टाइम फ्रेम चार्ट को यूज करते हुए अपने लिए ट्रेडिंग strategy फॉर्म करते हुए आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करके प्रॉफिट बना सकते हैं। और इस वीडियो में हम स्पेशली nifty के ऊपर बात करने जा रहे हैं, क्योंकि बैंक nifty के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जाके आप चेक कर सकते हैं। नहीं तो आप आई बटन पे भी क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं, जहां पे हमने बैंक nifty में फाइव मिनट वाले चार्ट को यूज करते हुए कैसे ट्रेडिंग strategy फॉर्म करना वो मैंने बताया। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं nifty के ऊपर। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका देख सकते हैं nifty फिफ्टी का चार्ट है, five minute time frame use किया है। इसके बेसिस पे आप आसानी से क्या कर सकते हैं, intraday trading strategy फॉर्म कर सकते हैं। लेकिन जो मैं आपको ट्रेडिंग strategy या टेक्निक बताने जा रहा हूं उसका इस्तेमाल आप चाहो तो स्विंग ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं और पोजिशनल ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम चेंज करना पड़ेगा। टाइम फ्रेम आपको वन आवर, फोर आवर या फिर वन डे करना पड़ेगा अगर आप इसके बेसिस पे क्या करते हैं, स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो। लेकिन जो ट्रेडिंग सेटअप है, जो टेक्निक बताने जा रहा हूँ, वो टेक्निक आपको सेम यूज करना है, बस आपको टाइम फ्रेम में चेंजेस करने की ज़रूरत है। तो सबसे पहला पॉइंट, यहाँ पे कुछ कंसिडरेशन आपको करने की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहला पॉइंट है कि हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना होगा, हमें यहाँ पे एक क्रूशियल और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या फिर रेसिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। अब सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करने के बाद हमें क्या मिलता है, हमें मार्केट में मोमेंटम आइडेंटिफाई करने में हेल्प मिलेगा। तो मार्केट में जब कभी भी हम मोमेंटम आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो हमें ट्रेडिंग करना आसान हो जाते हैं। तो जब भी आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं या फिर आप ट्रेडिंग एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आपके लिए एक काम है कि आप मोमेंटम आइडेंटिफाई कीजिए, चाहे जिस भी तरीके से करना है आप मोमेंटम फाइंड करने की कोशिश कीजिए। उसके बाद आप डायरेक्शन आसानी से फाइंड कर लेंगे। लेकिन दिक्कत आती है मोमेंटम फाइंड करने में, और सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल हमें आसानी से मोमेंटम आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। कैसे, ये कॉन्सेप्ट मैं बता देता हूँ, फिर आगे यहाँ पे हम बढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये जो लाइन हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। अब प्राइस अगर इसके ऊपर है तो क्या होगा, ऊपर से नीचे आएगा और इस सपोर्ट लेवल को क्या होगा, रिस्पेक्ट करके प्राइस वापस यहाँ से ऊपर लौट सकता है या फिर इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा। अब दोनों केस में क्या होगा, यहाँ से अगर रिवर्सल भी दिखाए तो बायर्स एक्टिव होंगे और यहाँ पे हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा, और अगर इसको ब्रेक करके नीचे भी गया फिर भी मोमेंटम देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पे चाहे मार्केट का डायरेक्शन कुछ भी हो, ऊपर जाएगा तो हम बाई करके प्रॉफिट बना सकते हैं, नीचे आया तो हम सेल करके प्रॉफिट बना सकते हैं, यानी हम सही टाइम पे मोमेंटम के बेसिस पे एंट्री कर रहे हैं। वहीं अगर कोई लेवल रेजिस्टेंस के रूप में काम करे, यहाँ भी दो काम हो सकता है, रिवर्सल या फिर इसको ब्रेक करके ऊपर निकल सकता है। तो दोनों केस में हम बाई या फिर सेल करने को तैयार रहेंगे और इस तरीके से हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पे प्रॉफिट बना सकते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या आइडेंटिफाई करना है, अब यहाँ पे हमें देखना है कि सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहला चीज़ है कि यहाँ पे आप जो प्रीवियस डे का हाईएस्ट पॉइंट है वो भी हमें काफ़ी हेल्प करता है सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने में। तो प्रीवियस डे का हाई एंड लो के बेसिस पे आप सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल फाइंड कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है चार्ट पैटर्न, ये आपको नोट करके कहीं और लिख लेना है कि किस किस बेसिस पे हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल फाइंड कर सकते हैं। तीसरे की अगर हम बात करें तो ऑप्शन चेन, ऑप्शन चेन में भी जो ऑप्शंस बैरियर लेवल होता है उसके बेसिस पे भी हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल फाइंड कर सकते हैं। और फोर्थ होता है आपका इंडिकेटर्स, इंडिकेटर्स के बेसिस पे भी आप फाइंड कर सकते हैं, लेकिन इंडिकेटर्स के ऊपर अभी हम बात नहीं करेंगे। इंडिकेटर्स के ऊपर हम सेपरेट वीडियो में बात करेंगे जहां पे हम nifty और बैंक nifty को एक साथ कंबाइन करके देखेंगे कि इंडिकेटर्स की मदद से हम कैसे फाइव मिनट वाले चार्ट में ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं, उससे पहले बता देना चाहता हूँ कि strategy सीखने में कहीं भी कुछ भी दिक्कत हो या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर रिप्लाई किया जाएगा, या फिर आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं ईमेल आईडी या फिर व्हाट्सएप के जरिए भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाए, यहाँ पे कोई कंफ्यूजन ना बचे। तो चलिए यहाँ पे हम एक एक करके इन चारों में से जो भी हमारे लिए सूटेबल बैठता है, अब जरूरी नहीं है कि चारों को एक साथ इस्तेमाल करना है, कभी हमें इसके बेसिस पे ट्रेड लेना होगा, कभी इसके बेसिस पे, कभी इसके बेसिस पे हमें ट्रेड लेने की जरूरत होगी। तो इन तीन चार में से जो भी हमारे लिए सूटेबल बैठेगा या फिर जो भी हमारे सामने विजुअल होगा उसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। जैसे यहीं पे अगर हम बात कर लें थर्टी ऑफ नवंबर की बात कर लें तो प्राइस आपका स्लाइटली गैप ओपन हुआ, उसके बाद कैंडल ऊपर गया और यहाँ पे हाई फॉर्म किया, फिर अगला कैंडल यहीं पे ओपन होकर नीचे जाने लग गया। अब जैसे ही अगला कैंडल नीचे जाने लग गया, हम क्या देखें कि दोनों कैंडल आपका लगभग सेम लेवल करीब हाई बना रहा। अब यहाँ पे हमें मार्केट में एंट्री करने से पहले ऑप्शन चेन को भी देखना होगा कि ऑप्शंस बैरियर लेवल कौन कौन सा है। तो हमने यहाँ पे क्या देखा था, कि 18,700 का जो लेवल था ये ऑप्शन चेन के बेसिस पे एक क्रूशियल लेवल था जो कि हमारे लिए रेसिस्टेंस के रूप में काम कर सकता था, यानी ये रेजिस्टेंस लेवल हमें पहले ही मिल गया था। अब इसके बाद इस हाईएस्ट पॉइंट के करीब अगर हम लाइन ड्रॉ करते हैं तो हमने क्या देखा कि यहाँ पे हमारे लिए क्या बैठा हुआ है, प्रीवियस डे का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो भी यहाँ पे है, मतलब प्रीवियस डे का हाई भी हमारे लिए रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे एक और चीज़ करना चाहेंगे, हम ऑप्शन चेन को भी देखना चाहेंगे। अगर आप यहाँ पे ऑप्शन चेन को देखो तो अभी भी आपका 18,700 आपका हर्डल और रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। उस टाइम पे भी लगभग इसी तरीके से ये लेवल रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ हमारे लिए दिख रहा था। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे हमें ट्रेडिंग पोजीशंस कैसे इनिशिएट करना, हमने यहाँ पे दो फैक्टर के जरिए प्रीवियस डे का जो हाईएस्ट पॉइंट है और जो ऑप्शंस बैरियर लेवल है, जो ऑप्शन चेन के बेसिस पे लेवल हमने फाइंड किया उसके बेसिस पता चल गया कि यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल करीब प्राइस आ गया। अब हमें देखना है कि प्राइस इस रेजिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा। प्राइस जैसे यहाँ से जाने लग गया, अगला कैंडल रेड फॉर्म किया, फिर इस ग्रीन कैंडल के ओपन होते ही हमें कलर नहीं देखना, कुछ भी बने, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे और इस हाईएस्ट पॉइंट को एसएल रखेंगे। हम इसलिए कलर को नहीं देखेंगे क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लॉस हमारा छोटा सा, मतलब यहाँ पे हमारा जो रिस्क है वो काफ़ी कम है। और अगर हम रिवॉर्ड की बात करें तो यहाँ पे हमें रिवॉर्ड ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि टारगेट प्राइस हमारा होगा इस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट। तो देखिए टारगेट प्राइस इतना और एसएल इतना काफ़ी छोटा सा हो रहा। फिर प्राइस नीचे आया, इस लेवल को हिट किया, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो इस तरीके से आसानी से आप लगभग 50 पॉइंट का प्रॉफिट आप निकाल सकते हैं अगर आप यहाँ पे फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो। अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो लगभग 18,700 के पुट ऑप्शंस को बाई करके यहाँ पे लगभग 25 से 30 पॉइंट का प्रॉफिट ऑप्शंस में भी बनाया जा सकता था। तो ऐसे ही आप इंट्राडे में ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और यहाँ पे हमें ज़्यादा देर वेट भी करना नहीं पड़ता, 30 से 40 मिनट पे हमें यहाँ पे अपना प्रॉफिट मिल जाता है। उसके बाद हम आगे देखते हैं कि इस strategy के बेसिस पे आगे हमें और ट्रेड मिला है या फिर नहीं मिला। अगर हम यहाँ पे देखें दिसंबर मंथ के स्टार्टिंग में प्राइस यहाँ पे क्या हुआ, स्लाइटली आपका गैप अप ओपन हुआ है। उसके बाद ये आपका कहाँ पहुंचा, गैप अप ओपन होके ये भी आपका जो यहाँ पे दूसरा कैंडल हाई बनाया है 18,900 करीब हाई बनाया है। और अगर हम ऑप्शन चेन को पहले से देखे रहते हैं तो हमें क्लियर कट आइडिया मिल जाता है कि ऑप्शन चेन में 18,900 क्रूशियल लेवल था जो कि हमारे लिए रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा था। मतलब वापस से एक बार फिर ऑप्शन चेन हमें रेसिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करने में हेल्प किया। दूसरा फैक्टर क्या है, long tail at the top, यानी ये ग्रीन कैंडल आपका long tail at the top बना है। मतलब यहाँ पे हमें कैंडल्स ने भी ये जो रेजिस्टेंस लेवल है उसको आइडेंटिफाई करने में हेल्प किया। यानी यहाँ पे हम जितने फैक्टर को ऐड करते चलेंगे हमारे ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल उतना इंक्रीज होता चलेगा। हमने प्रीवियस एग्जांपल में दो फैक्टर को इंक्लूड किया था, यहाँ पे दो फैक्टर ऑलरेडी आ गया है। तीसरे फैक्टर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए ग्रीन कैंडल का हाई यहाँ पे, फिर एक और ग्रीन कैंडल का हाई यहाँ बना। जैसे ही दो हाई बना है यहाँ पे हम इसको ज्वाइन करेंगे, उसके बाद ये लो बना है, फिर इससे ऊपर ये लो बना है, हम इसको ज्वाइन करते हुए सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन करेंगे। ये नहीं, यहाँ पे हमें एक और फैक्टर मिल गया, ये मिल गया हमें चार्ट पैटर्न। यानी यहाँ पे हमें तीन फैक्टर बता रहा है कि आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और इसके बेसिस पे भी ये लेवल है रेजिस्टेंस के रूप में। और अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाते और इसको ब्रेक करके नीचे जाता तो हम सेल साइड की तरफ जाते। अब इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। अब यहाँ पे फाइनली हमें प्राइस नीचे साइड की तरफ जाता हुआ दिखा और काफ़ी हद तक हम डायरेक्शन भी गेस कर सकते हैं क्योंकि हमें रेजिस्टेंस लेवल का आइडिया पहले से था और ऑप्शन चेन और कैंडल्स हमें मार्केट के डायरेक्शन के बारे में क्लियर कट इंडिकेशंस दे रहा था। अब प्राइस जैसे ही नीचे आया इस लेवल के आसपास लगभग हम 18,840 करीब हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करते हैं। 18,800 पहला और 18,750 हमारा दूसरा टारगेट प्राइस होता और प्राइस आपका नीचे आया 18,750 नहीं 18,780 करीब आया है। और उसके बाद प्राइस जैसे ही ऊपर जाने लग गया हम प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। यानी यहाँ पे भी हम एनी how 50 point का प्रॉफिट निकाल सकते थे फ्यूचर्स में। और ऑप्शंस में भी अगर हम 18,900 slightly in the money put options को बाई करते हैं तो यहाँ पे भी 25 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाता है। हमें प्रॉफिट थोड़ा सा कम मिल रहा है लेकिन हम प्रॉफिट बना पा रहे हैं जब मार्केट में ज़्यादा मोमेंटम नहीं है। मार्केट यहाँ पे आपका लगभग 150 पॉइंट के करीब मूवमेंट दिखा रहा है और इस 150 पॉइंट के मूव से हम 50 पॉइंट निकाल रहे हैं तो सफिशियंट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट माना जाएगा। तो ऐसे ही आपको मल्टीपल फैक्टर जो मैंने आपको बताया उसके जरिए सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना, फिर वहां पे हमें ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करने की जरूरत है, चाहे चार्ट पैटर्न हो, कैंडल्स हो या फिर ऑप्शन चेन हो या फिर कुछ और हो। उसके बाद यहाँ पे हम और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए सेकेंड ऑफ दिसंबर को क्या हुआ, प्राइस हमारा जबरदस्त गैप डाउन लिया और पहला कैंडल ने आपका ये हाई बनाया। जब ये हाई बनाया तो हमने क्या देखा कि प्रीवियस डे का जो लोएस्ट पॉइंट है वो भी हमारा इसी लेवल के करीब है। मतलब प्रीवियस डे का जो लो है वो हमारे लिए वापस से क्या काम कर रहा है, रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। मतलब प्रीवियस डे का जो हाई एंड लो फैक्टर है वो हमें यहाँ पे एक रेसिस्टेंस लेवल दे दिया। अब हमें यहाँ पे कंफर्मेशन चाहिए कि इस रेजिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, सेलिंग मोमेंटम चाहिए। ये रेड कैंडल बना है जहाँ पे हमें सेलर्स में स्ट्रेंथ दिखा, तो लगभग इस लेवल के आसपास यानी 18,720 करीब हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे। ये जो लेवल है 18,780 के आसपास हमारा यहाँ पे एसएल बनेगा। यहाँ पे एसएल थोड़ा सा बिग बन रहा है 60 पॉइंट का, लेकिन अगर हम टारगेट की भी बात करें तो 18,650 हमारा क्या बनेगा, फर्स्ट टारगेट प्राइस बनेगा, जो कि लगभग आपका 70 पॉइंट के करीब है। तो यहाँ पे रिस्क थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है। तो अब यहाँ पे कौन लोग ट्रेड कर सकते हैं? देखिए हमेशा आपको सेफ ट्रेड nifty में नहीं बनेगा, कभी-कभी यहाँ पे आपको रिस्क लेना पड़ेगा। तो ये ट्रेड है जो सिर्फ और सिर्फ रिस्की ट्रेडर है उनके लिए ट्रेड सेटअप बन रहा है। अब ये रिस्की ट्रेडर के लिए ट्रेड सेटअप क्यों बन रहा है? क्योंकि देखिए यहाँ पे हम 70 पॉइंट के टारगेट के लिए जा रहे हैं और लगभग यहाँ पे जो हम रिस्क ले रहे हैं वो 60 पॉइंट का हम रिस्क ले रहे हैं। तो 70 पॉइंट के प्रॉफिट के लिए 60 पॉइंट का रिस्क लेने को अगर आप तैयार है तो ये ट्रेड ले सकते हैं, नहीं तैयार है तो ये ट्रेड अवॉइड कर सकते हैं, डेली आपको ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे ही आप रिस्क रिवॉर्ड देख के कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये ट्रेड हमारे लिए सुटेबल है या फिर नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हम और एग्जाम्पल देखना चाहेंगे। अब यहाँ पे फिफ्थ ऑफ दिसंबर की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पे अगर हम देखें तो प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग है वो कहाँ पे हमें देखने को मिला, 18,700 के करीब। उसके बाद अगर हम ऑप्शन चेन की बात करें तो ऑप्शन चेन हमें उस टाइम पे क्या बता रहा था, हमें ऑप्शन चेन उस टाइम पे बता रहा था कि 18,700 का जो लेवल है वो हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। ये आपका इमीडिएट सपोर्ट लेवल है जिसके ब्रेक होने के भी चांसेस थे। अब प्राइस क्या हुआ, इसके ऊपर ओपन हुआ, यानी इनिशियल में ये भी इस सपोर्ट लेवल को काफी हद तक रिस्पेक्ट किया, लेकिन कैंडल क्लोज होते होते ये इसको ब्रेक करते हुए इसके काफी नीचे क्लोजिंग दिया। मतलब यहाँ पे ये जो सपोर्ट लेवल है इसमें क्या हुआ, इसको ब्रेक करके नीचे चला गया। अब जैसे इसको ब्रेक करके नीचे चला गया, हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लेंगे। अगर यहाँ से रिवर्सल दिखाता तो हम बाई साइड की तरफ जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो हम इस लेवल के आसपास सेल साइड की तरफ जाएंगे लगभग 18,660 के करीब। 18,600 पहला टारगेट प्राइस होगा और 18,550 दूसरा टारगेट प्राइस होगा। प्राइस नीचे आया और इसने हमारे पहले टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया। यानी यहाँ पे हम एनी how 60 point का प्रॉफिट निकाल सकते हैं। और ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शंस में भी लगभग 30 टू 35 पॉइंट का प्रॉफिट हम बना सकते थे अगर आप यहाँ पे 18,700 के पुट ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करते तो। तो ऐसे ही आपको मल्टीपल फैक्टर के जरिए सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना। तो यहाँ पे मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा कि अगर आप ऑप्शंस को सीखना चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप ऑप्शंस में एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं। ऑप्शंस ट्रेडिंग का सारा डिसीजन आप खुद से ले सकते हैं और आप चाहो तो stock market में पार्ट टाइम कैरियर भी बना सकते हो। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए, अगर पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया चार फैक्टर के बेसिस पे, वो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। और हमारा आप बैंक nifty वाला वीडियो भी जरूर देख लीजिएगा, वहां से आपको आइडिया मिल जाएगा कि इसी strategy को यूज करते हुए हमें बैंक nifty में कैसे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना है।
सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।